नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं प्रवीण बंसल और हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं लेखा शास्त्र अध्याय नौ, वित्तीय लेखांकन। इस अध्याय का एक भाग हम पहले कर चुके हैं, जिसमें हमने सीखा कि व्यापारिक खाता मतलब ट्रेडिंग अकाउंट कैसे बनता है। मैं आपको याद दिला दूं, इसे हम फाइनल अकाउंट्स कहते हैं। फाइनल अकाउंट्स का मतलब है कि आप ऐसे खातों को बनाने जा रहे हैं जो एक वर्ष की अकाउंटिंग को ख़त्म करेंगे और अकाउंटिंग ख़त्म होने पर हम यह जान सकेंगे कि व्यापार में लाभ हुआ या हानि। तो चलिए देखते हैं। व्यापारिक खाता। पिछले उदाहरण में आपने देखा कि सकल लाभ की गणना कैसे की जाती थी। अब इस उदाहरण में भी हम सकल लाभ देखेंगे। आप जानते हैं कि शुरुआत होती है ओपनिंग स्टॉक से। प्रारंभिक स्टॉक तीन लाख, उसके बाद आपने कुछ माल क्रय किया पंद्रह लाख, फिर उस सामान को लाने की कुछ मजदूरी है एक लाख, एक आंतरिक भाड़ा, एक मजदूरी, दोनों ही एक एक लाख रुपए है। तो यह हुआ सामान को खरीदने का खर्चा। तीन लाख का सामान आपके पास पहले से था, पंद्रह लाख का सामान आपने और खरीदा और एक एक लाख के दो खर्चे ऐसे किए जो सामान को खरीदने से संबंधित हैं। पिछले भाग में हमने इस बात पे बहुत जोर दिया था कि इस खाते में, ट्रेडिंग अकाउंट में, व्यापारिक खाते में कौन-कौन से खर्चे आएंगे। तो जवाब यह हुआ कि जो सामान को खरीदने से या सामान को बनाने से संबंधित खर्चे हैं, सिर्फ वही खर्चे व्यापारिक खाते में आते हैं। तो अब देखते हैं कि सामान खरीदने में सामान की कीमत और ओपनिंग स्टॉक मिला के हमारे पास कितना खर्चा हुआ। तो यह हुआ बीस लाख का खर्चा। और अब प्रश्न में यह भी दिया हुआ है कि सामान बिका बीस लाख का है, तो उसे आप यहां लिख देते हैं। और साथ ही में यह भी बताया गया कि आपके पास साल के अंत में चार लाख का स्टॉक शेष है, क्लोजिंग स्टॉक चार लाख है। तो देखिए, बीस लाख की आपकी कुल लागत है, ओपनिंग स्टॉक की, सामान को खरीदने की और सामान को खरीदने से संबंधित कुछ खर्चों की। अब इस सामान को आप बेचते हैं, सामान बिका बीस लाख का और आपके पास स्टॉक बचा चार लाख का।
इसका मतलब 24 लाख रुपए की चीजें आपके पास हैं। तो क्रेडिट साइड का योग हुआ 24 लाख और डेबिट साइड का योग था 20 लाख। तो जो शेष बचा 4 लाख, यह है सकल लाभ, ग्रॉस प्रॉफिट। विद्यार्थियों, आपको इस बात पे पूरा ध्यान देना है कि व्यापारिक खाता या ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग स्टॉक से शुरू होगा, फिर आप परचेज लिखते हैं और फिर उससे संबंधित खर्चे, और क्रेडिट साइड पे आप लिखते हैं सेल और क्लोजिंग स्टॉक। पिछले भाग में किए गए प्रश्नों में क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया हुआ था, तो जरूरी नहीं कि हर प्रश्न में आपको क्लोजिंग स्टॉक मिले भी। तो यह हुआ ग्रॉस प्रॉफिट। और यहीं इसी प्रश्न में मैं आपको कुछ और भी सिखाना चाहूंगा, जिसको कहते हैं बेचे हुए माल की लागत, और अंग्रेजी में मैं इसको कहता हूं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। बिके हुए माल की आपको क्या कीमत पड़ी थी। देखिए, आपके पास 3 लाख रुपए का ओपनिंग स्टॉक है, प्रारंभिक। आपने 15 लाख रुपए का सामान और खरीदा और 2 लाख रुपए इनके ऊपर आपने खर्चा किया। इसका मतलब 20 लाख रुपए का स्टॉक आपके पास मौजूद है। अंत में जो स्टॉक आपके पास बचा उस स्टॉक की कीमत है 4 लाख। अब प्रश्न ये उठता है कि 20 लाख के स्टॉक में से सिर्फ 4 लाख का माल बचा, तो बाकी का 16 लाख क्या है? यह वह स्टॉक है जो बिक गया और इसे कहते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, बिके हुए माल की कीमत। आप यहां ध्यान दीजिए, जब आप सामान खरीदते हैं तो वह कॉस्ट प्राइस पे होता है, उसकी खरीदी गई कीमत पे। सामान को खरीदा कॉस्ट प्राइस पे जाता है, मतलब जो उसकी कीमत है। सामान को स्टॉक में भी उसकी कीमत पे ही लिखा जाता है। जब आप सामान खरीदते हैं या ओपनिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक की बात करते हैं तो यह सभी चीजें सामान को खरीदने की कीमत पे ही लिखा जाता है। इस वक्त यह सामान कितने का बिक जाता है इससे हमें मतलब नहीं है। आप ओपनिंग स्टॉक, परचेज और क्लोजिंग स्टॉक, इन सभी चीजों को कॉस्ट पर ही लिखते हैं। तो देखिए, 20 लाख का स्टॉक जिसकी कीमत, मैं दोहराना चाहूंगा, 20 लाख का स्टॉक जिसकी कीमत 20 लाख है आपको, वह अंत में 4 लाख का बचा। इसका मतलब आपके पास 16 लाख रुपए का सामान बिक चुका। वह सामान जिसकी कीमत आपको 16 लाख रुपए पड़ी थी, वह सामान बिक चुका है। यह कहलाता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। देखिए, मैं पहले भी कई बार इस बात को दोहरा चुका कि व्यापारिक खाते में, व्यापारिक खाते में सिर्फ उतने ही खर्चे आते हैं या सिर्फ वो ही खर्चे आते हैं जो सामान को खरीदने या सामान को बनाने से संबंधित हैं। अब सवाल यह उठता है, यदि आप किसी फर्म के शुद्ध लाभ को जानना चाहते हैं, शुद्ध लाभ मतलब नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट का अर्थ है सभी तरह के खर्चे के जाने के बाद का बचा हुआ लाभ। अगर आप ऐसा लाभ जानना चाहते हैं तो क्या आप सिर्फ इन्हीं खर्चों को अपने खातों में जगह देंगे? तो जवाब है नहीं। खर्चे सामान को खरीदने या सामान को बनाने से संबंधित तो होते ही हैं, लेकिन कुछ खर्चे ऐसे भी हैं जो सामान को बेचने से संबंधित हैं। सामान को बेचने से संबंधित अर्थात सेल्स से रिलेटेड, जैसे सामान को बनाने के लिए एक खर्चा है फैक्ट्री का किराया। अब सामान को बेचने से संबंधित एक खर्चा है ऑफिस का किराया। मजदूरों को दिया गया वेतन सामान बनाने से संबंधित है, लेकिन कुछ सेल्समैन ऐसे हैं जो आपका सामान बेचते हैं और आप उनको वेतन देते हैं। तो यह हुआ कैसा खर्चा? सामान को बेचने से संबंधित खर्चा। तो अब आप सीखेंगे व्यापारिक खाते के अगले कदम को। व्यापारिक खाता अपने साथ एक और खाता लेकर आता है जिसका नाम है लाभ व हानि खाता, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। जिस तरह व्यापारिक खाते में सामान को खरीदने और बनाने से संबंधित खर्चों को लिखा जाता था डेबिट साइड पे, ठीक उसी तरह ठीक उसी तरह अब जितने भी खर्चे सामान को बेचने से संबंधित हैं वह सभी खर्चे लाभ व हानि खाते के डेबिट साइड पर आ जाएंगे। और यदि किसी तरीके की कोई इनकम मतलब कमाई बिजनेस को हो जाती है तो वह लाभ व हानि खाते के क्रेडिट साइड पे दिखाई जाएगी। तो चलिए देखते हैं। आपके सामने एक उदाहरण है। मेसर्स एच बालाराम के कुछ खातों से निम्नलिखित शेष प्राप्त हुए। इस आधार पर व्यापारिक व लाभ हानि खाता तैयार करें। तो पहले हम व्यापारिक खाता बना लेते हैं। जैसे 1 अप्रैल 2004 को ओपनिंग स्टॉक है 8000, वर्ष के लिए क्रय 22000, वर्ष के लिए विक्रय 42000, क्रय व्यय, क्रय व्यय अर्थात ऐसा खर्चा जो क्रय से संबंधित है, परचेस से, क्रय व्यय 2500। फिर उसके बाद है वेतन एवं मजदूरी। अब यहां ध्यान दीजिए, मैंने आपको कहा वेतन दिया जा रहा है उन लोगों को जो आपका सामान बेचते हैं, सेल्समैन, और मजदूरी दी जाती है फैक्ट्री में काम कर रहे लोगों को, मतलब सामान के बनाने से संबंधित खर्चा। अब यहां लिखा है वेतन एवं मजदूरी। वेतन शब्द पहले लिखा है और पहले लिखे होने की वजह से हम यह मान के चलते हैं कि यह वेतन ही है। वेतन दिया जाता है सामान बेचने वालों को और मजदूरी दी जाती है सामान बनाने वाले को। अब क्योंकि यहां वेतन एवं मजदूरी लिखा है तो जो पहला शब्द है वेतन, उसको मान्यता मिलेगी। वेतन लाभ व हानि खाते में जाएगा। अगर यहां मजदूरी एवं वेतन लिखा होता तो आप इसको व्यापारिक खाते में स्थान देते, परंतु अभी वेतन एवं मजदूरी लिखे होने के कारण इसको व्यापारिक खाते में जगह नहीं मिलेगी। सिर्फ मजदूरी हो तो वह व्यापारिक खाते में जरूर आएगा। तो इसे हम अलग स्याही से दिखाएंगे। आप देख सकते हैं कि प्रश्न के अंत में हमको अंतिम स्टॉक भी दिया हुआ है। आप देख सकते हैं कि प्रश्न में हमको अंतिम स्टॉक पैंतालीस सौ रुपये दिया हुआ है। यह भी हमने अपने व्यापारिक खाते में लिख दिया। और अब क्योंकि प्रश्न के अनुसार व्यापारिक खाते की सभी चीजें हमने व्यापारिक खाते में डाल दी हैं, तो क्रेडिट साइड का योग हुआ छियालीस हजार पाँच सौ, जिसे हमने डेबिट साइड के बत्तीस हजार पाँच सौ में से घटाया।
और पाया कि सकल लाभ चौदह हजार रुपये है, परंतु यह शुद्ध लाभ नहीं, शुद्ध लाभ अभी पता लगाना बाकी है। सकल लाभ शुद्ध लाभ को पता लगाने के लिए बहुत जरूरी है, तो इसलिए हम सकल लाभ को शेष की तरह इस्तेमाल करेंगे और आगे लाभ व हानि खाते की क्रेडिट साइड पे पहुंचा देंगे, जो है चौदह हजार। अब इस चौदह हजार को आपने शुद्ध लाभ में बदलना है और यह शुद्ध लाभ में कैसे बदला जाएगा? यह शुद्ध लाभ में ऐसे बदला जाएगा कि इसमें से हम बाकी सभी बचे हुए खर्चों को घटा देंगे। मतलब सभी खर्चे जो अभी तक हमने नहीं छुए हैं उन सभी खर्चों को हम लाभ व हानि खाते की डेबिट साइड पर पहुंचा देंगे। तो देखते हैं प्रश्न ने किस किस तरह के और खर्चे हमें दिए हैं। सबसे पहला वेतन व मजदूरी पैंतीस सौ, फिर विज्ञापन एक हजार, फिर डूबत ऋण मतलब बैड डेट बारह सौ, फिर किराया बारह सौ, फिर बट्टा छः सौ, कमीशन का भुगतान ग्यारह सौ, विक्रय व्यय सेल से संबंधित, और यह हम पहले ही सीख चुके हैं कि सेल से संबंधित जितने भी खर्चे रहेंगे वह लाभ व हानि खाते में आएंगे। अंत में मरम्मत, मरम्मत है छह सौ रुपये। और अब इन सभी खर्चों के योग को आप चौदह हजार में से घटाइए, जो कुछ इस तरह है। यह हुआ शुद्ध लाभ, जो लाभ व हानि खाते का परिणाम है। देखिए यहां पे कुछ बातों पे मैं प्रकाश डालना चाहूंगा, जैसे कि एक आपने खर्चा देखा जिसका नाम था कमीशन। यदि यह कमीशन दिया गया है तो यह आपका खर्चा हुआ, परंतु यदि यह कमीशन लिया हो तो यह आपके लिए एक कमाई है, यह आपके लिए एक इनकम है। तो उस अवस्था में आप इस कमीशन को क्रेडिट साइड, लाभ व हानि खाते के क्रेडिट साइड पर जगह देंगे। इसी तरह आपके पास कुछ और इनकम भी हो सकती है, जैसे आपने कहीं से ब्याज प्राप्त कर लिया या किराया प्राप्त कर लिया, तो इस तरह के जो भी खाते इनकम को दिखाएंगे वह सभी खाते लाभ व हानि खाते के क्रेडिट साइड पर दिखाए जाते हैं और उसके बाद आपका शुद्ध लाभ पता लगाया जाता है। और यह शुद्ध लाभ उस चीज को कहते हैं जिसमें से सभी तरह के खर्चे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष घटाए जा चुके हैं, सभी तरह की कमाई, सभी तरह की इनकम जोड़ी जा चुकी है और यह शुद्ध लाभ कहलाता है। और इसे अंत में जो आप अगले भाग में सीखेंगे पूंजी में जोड़ दिया जाता है, क्योंकि हम सीख रहे हैं फाइनल अकाउंट्स सोल प्रोपराइटर के, और यह जो भी लाभ हुआ है उस एक स्वामी को ही मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताना चाहूंगा प्रचालन लाभ के बारे में। प्रचालन लाभ का अंग्रेजी अनुवाद है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। जैसा कि शब्द ही बता रहा है, प्रचालन जो किसी व्यवसाय का आम प्रचलन है, उन विधियों से हुआ कोई भी लाभ प्रचालन है। परंतु यदि कोई व्यवसाय अपने प्रचलन से अलग जाके कोई लाभ कमा लेता है तो उस लाभ को प्रचालन लाभ में जगह नहीं मिलती। या फिर यदि वह व्यापार, वह व्यवसाय किसी तरह का कुछ ऐसा खर्चा कर देता है जो उसका प्रचालन नहीं है, तो ऐसे खर्चों को वापस जोड़ना चाहिए ताकि इस बात की गणना हो सके कि व्यापार में किस तरह का लाभ कमाया गया है, वह उसके रूटीन का प्रॉफिट है या नहीं। इसलिए प्रचालन लाभ को एक फॉर्मूले की तरह दिखाया गया है। निवल लाभ जमा अप्रचालन व्यय घटा अप्रचालन आय, मतलब जो भी आपका शुद्ध लाभ है उसमें आप अपने अप्रचालन व्यय, मतलब ऐसे खर्चे जो आपके व्यवसाय से संबंध नहीं रखते, उन्हें वापस जोड़ दीजिए, और ऐसी आय जो आपके व्यवसाय से संबंध नहीं रखती उसे घटा दीजिए शुद्ध लाभ में से, क्योंकि शुद्ध लाभ में सभी तरह के खर्चे घट चुके और सभी तरह की आय जुड़ चुकी। तो अब प्रचालन लाभ निकालने के लिए ऐसे व्यय जो घट चुके हैं, जो घटने नहीं चाहिए थे, उन्हें वापस जोड़ दीजिए, क्योंकि शुद्ध लाभ निकालते हुए सभी तरह के व्यय घट चुके हैं और सभी तरह की आय जुड़ चुकी है। तो अब प्रचालन मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट को निकालने के लिए ऐसे व्यय, ऐसे खर्चे जो व्यवसाय से संबंधित नहीं हैं और घट चुके हैं, उन्हें वापस जोड़ना होगा, और ऐसी आय जो शुद्ध लाभ को बढ़ा चुकी उन्हें हमें घटाना होगा। यह कहलाता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। तो आपकी पाठ्य पुस्तक में ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट को निकालने के लिए कई प्रश्नों को दिया गया है। आप सभी से अनुरोध है कि इस तरह के प्रश्न अपनी पाठ्य पुस्तक से अभ्यास करें। इस अध्याय के अगले भाग में हम जानेंगे कि व्यापारिक खाता और लाभ व हानि खाता के बाद क्या होता है। तब तक के लिए धन्यवाद।